Hello everyone, welcome to all of you, let's crack Rajasthan exam. तो देखिए दोस्तों, आज हम एक एक बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक पर बात करेंगे कि आप लोगों को NCERT की बुक्स पढ़नी चाहिए या RBSC की बुक्स पढ़नी चाहिए। अगर NCERT की बुक्स पढ़नी चाहिए तो कौन-कौन सी बुक्स पढ़नी चाहिए, और अगर RBSC की बुक्स पढ़नी चाहिए तो किन बुक्स पर आपको फोकस करना होगा। क्योंकि सबसे कॉमन क्वेश्चन जो बार-बार उठकर आता रहता है लोगों के सामने यही है कि सर RBSC की बुक्स पढ़े या NCERT की पढ़े। मेंस में देखें तो RBSC का पूछा जाता है, फिर कुछ क्वेश्चन आपके NCERT से भी आते हैं। तो आज के सेशन में हम एक एक डाउट को आपका क्लियर करेंगे कि आखिर NCERT की बुक्स कौन सी पढ़नी है, RBSC की कौन सी बुक्स पढ़नी है, किसको ज़्यादा प्रेफरेंस देनी है, RBSC की बुक्स को या फिर हमारे NCERT की बुक्स को, और किस तरीके से पढ़ना है ये भी हम जानेंगे। क्योंकि अगर आपको मेंस में अच्छा स्कोर करना है, ras के एग्जाम में टॉप 50 में आना है, तो इन बुक्स को आप नहीं छोड़ सकते हो। This is very very important session for RAS mains as well as for prelims, पर खासकर ras mains में इसके बिना काम नहीं चलेगा। तो let's start guys. Friends, I am S K Sharma, I have seven plus years teaching experience, दो बार यूपीएससी का इंटरव्यू और आपके चार बार यूपीएससी मेंस देने के बाद I also qualified state PSC exam, यानी कि 2013 में I also qualified your RAS exam, जिसे आप आपके अब आपको क्लियर करने की कोशिश कर रहे हैं। ध्यान रखिएगा, नॉर्मल डेज में हमारे जो सेशंस होते हैं डेली सात बजे आप मेरी क्लासेस देख सकते हो, और हर संडे को मैं आपके लिए एक स्ट्रेटेजी सेशन भी लेकर आ रहा हूं, तो इनके साथ आप हमसे जुड़ सकते हो। तो ध्यान रखिएगा, एक चीज़ और इंपॉर्टेंट है, अगर आप मेरी फ्री क्लासेस Unacademy प्लस पर देखना चाहते हैं तो then you can join me on Unacademy app with SHARMA10 referral code. तो SHARMA10 रेफरल कोड को अप्लाई करो, एब्सोल्युटली फ्री ऑफ कॉस्ट आप एक सेशंस देख पाएंगे। Unacademy पर अगर आप लिमिटेड क्लासेस और लिमिटेड नोट्स के अलावा कंप्लीट सिलेबस करना चाहते हैं और पूरी क्लासेस पढ़ना चाहते हैं तो आपको Unacademy प्लस का Subscription लेना होगा, जहां पर आपके इंडिया के बेस्ट एजुकेटर्स आपको एक जगह पढ़ाएंगे, सारी के सारे सिलेबस कवर होंगे। और तो और सबसे इंपॉर्टेंट बात है, it is one all in one है ये, यानी कि RPSC, RSM, SSB से रिलेटेड आप कोई भी एग्जाम हो, किसी भी एग्जाम की प्रिपरेशन आप कर रहे हो, आपको एक ही जगह, एक ही कोर्स में, एक ही Subscription में सारी क्लासेस अवेलेबल हो जाएंगी। तो वो भी यहाँ पर बहुत इंपॉर्टेंट होगा। पर ध्यान रखिएगा, यहाँ की जो फीस है वो भी बहुत ही कम है। और ये जितने भी नए बैचेज हैं, चाहे आपके जेईएन के एग्जाम के लिए हो, रीट के एग्जाम्स के लिए हो, वो सभी यहाँ पर आपको इसी बैच में अवेलेबल हो जाएंगे। और ध्यान रखिएगा, पाँच मई से फिफ्थ मई से हमारा जो नया बैच है वो आ चुका है और इस नए बैच को जो कि पाँच मई से चालू हुआ है उसे आप SHARMA10 रेफरल कोड के साथ ज्वाइन कर सकते हैं। एक साल की फीस है सात हज़ार रुपये, बट इसमें आप जब SHARMA10 रेफरल कोड को अप्लाई करोगे तो आफ्टर डिडक्शन ऑफ टेन परसेंट, टेन परसेंट की छूट के साथ यही कोर्स आपका छह हज़ार तीन सौ में अवेलेबल हो जाएगा। और जो दो साल की फीस है वो है आठ हज़ार चार सौ। इसमें भी SHARMA10 रेफरल कोड को यूज़ करो और फिर आफ्टर डिडक्शन तो दो साल की फीस आपकी यहाँ पर सात हज़ार पाँच सौ साठ हो जाने वाली है। और तो और Unacademy एक और स्पेशल चीज़ आपके लिए लेकर आया है, मेगा कॉम्बो ऑफर। क्या है मेगा कॉम्बो ऑफर? यानी कि इसमें आप unlimited batches, unlimited test series को ज्वाइन कर सकते हो। ये आपके सभी पीसीएस एग्जाम्स के लिए है, जैसे कि हमारे RPSC के लिए भी ये अवेलेबल है। तो अभी आप जो भी Subscription लोगे उसमें आपको एब्सोल्युटली टेस्ट सीरीज सभी चीज़ें एब्सोल्युटली फ्री मिलने वाली हैं और ये सब आपको मिलेगा SHARMA10 रेफरल कोड के साथ में। तो देखिए दोस्तों, वैसे तो हमारा ras का जो नोटिफिकेशन है मई 2021 यानी कि आज आ जाना चाहिए था, पर अभी कोरोना की वजह से चीज़ें पोस्टपोन्ड हो गई हैं। पर कोरोना की वजह से चीज़ें सिर्फ पोस्टपोन्ड हुई हैं, डेफिनेटली इस साल आपका नोटिफिकेशन भी आएगा और प्रीलिम्स भी कंप्लीट हो जाएगा, चाहे वह साल के एंड तक ही कंप्लीट हो। तो इसीलिए हमें हमारी प्रिपरेशन को कंटिन्यू रखना है, ये नहीं कि कोरोना के डर से या फिर और कई इश्यूज की वजह से अपनी प्रिपरेशन को कम कर दें। पर अब बात आती है कि आप बेसिक से अगर पढ़ना चाहते हो, अभी भी जीरो से आप प्रिपरेशन करना चाहते हो, तो आपको किस तरीके की बुक्स पढ़नी चाहिए, कौन सी NCERT को फॉलो करना चाहिए या फिर RBSE की बुक्स को आपको फॉलो करना होगा। तो ये डाउट हमेशा रहता है। पर अभी जब ये 2021 का जो सिलेबस आ रहा है, यहाँ पर हमारे जो माध्यमिक शिक्षा बोर्ड है उसने भी RBSE की बुक्स को फॉलो करने लग गए हैं। अभी तक हमारे पास ये था कि हम सिर्फ और सिर्फ राजस्थान बोर्ड की बुक्स को भी ढंग से कर लेते हैं तो डेफिनेटली ras mains में बहुत अच्छे मार्क्स आएंगे। और ये 2013 में, 2016 में देखा गया है और 2018 के एग्जाम में भी उन बच्चों के अच्छे मार्क्स हैं जो कि RBSE पर अपनी एक स्ट्रॉन्ग कमांड को लेकर चले थे। बट अब थोड़ा सा सिस्टम बदला है, बिकॉज NCERT को अब सीधे एज इट इज सिलेबस में डाल लिया गया है, तो अब आप NCERT को बिल्कुल नकार नहीं सकते हो, इसमें से भी कुछ चीज़ें आपको करनी ही पड़ेंगी। पर अभी भी कोई भी पूछे अभी भी कौन सी चीज़ मोस्ट इंपॉर्टेंट है, तो अभी भी मैं कहूँगा हमारे board of secondary education of Rajasthan की बुक्स अभी भी बेस्ट हैं for RAS mains as well as prelims. Even आप ras के अलावा RPSC या RSM SSB का कोई भी एग्जाम दे रहे हो तो भी सबसे ज़्यादा जो इम्पोर्टेंट चीज़ है आज भी वो हमारी RBSE की बुक्स ही हैं, BSER की बुक्स ही हैं।
पर ऐसा नहीं है कि अब सारी बुक्स करनी है, या फिर अब आप पूछोगे कि सर हम ओल्ड वाली बुक्स करें या नई वाली बुक्स करें, किसको प्रेफरेंस दें। तो बच्चों अब अगला सवाल आता है कि ओल्ड NCERT करें या फिर न्यू NCERT करें। आपके ओल्ड वाली RBSE की बुक्स को किया जाए या फिर नई वाली RBSE की बुक्स को किया जाए। तो ये दूसरा सवाल सभी के मन में आ जाता है। तो ओल्ड वर्सेस न्यू दूसरा डाउट है। NCERT में भी पुरानी और नई NCERT का द्वंद्व चलता रहता है और नई में भी पुरानी और नई NCERT का द्वंद्व चलता रहता है। पर उसमें मैं आपको कहूंगा यहां पर आपको जो करना है वो है न्यू वाली NCERT. आपको नई वाली NCERT करनी है और RBSE की भी जो बुक्स मैं बता रहा हूं वो नई वाली करनी है। Old is gold no doubt, but यहां पर जिस तरीके से आपका 2018 का सिलेबस डिजाइन किया गया और जो अभी भविष्य में सिलेबस आने वाला है वो सिर्फ और सिर्फ नई NCERT और नई RBSE की बुक्स के अकॉर्डिंग ही आएगा, यानी कि पुरानी बुक्स को करने का कोई महत्व नहीं है। हाँ, आप करोगे तो कंटेंट नो डाउट उसके अंदर अच्छा है, नॉलेज आपकी बढ़ेगी। तो अगर आपके पास फ्री टाइम है या फिर एक्स्ट्रा टाइम है, और किसी भी सिविल सर्विसेज के एग्जाम में ना तो कभी फ्री टाइम होता है ना ही कोई एक्स्ट्रा टाइम होता है, जितना टाइम दोगे उतना कम लगेगा। तो इसीलिए मैं किसी को भी सजेशन नहीं दूंगा कि पुरानी NCERT करो। इवन ना ही कोई पुरानी NCERT हाथ लगानी है और ना ही कोई आपको पुरानी RBSE की बुक हाथ लगानी है। इवन यहाँ पर एक डाउट आता है कि सर एक पुरानी बुक है राजस्थान अध्ययन की, ठीक है, कौन सी पुरानी बुक है? चार बुक चला करती थी नाइन टेंथ इलेवन ट्वेल्थ में, और उन बुक का नाम था राजस्थान अध्ययन। नो डाउट अच्छी बुक है, नो डाउट अच्छी बुक थी राजस्थान अध्ययन की, पर जितना राजस्थान अध्ययन की इन पुरानी बुक्स में था उससे कहीं ज्यादा अच्छा अब नई वाली बुक्स में दिया गया है, बल्कि थोड़ा सा और बढ़ाकर दिया गया है। तो अगर आपके पास फ्री टाइम है, एक्स्ट्रा टाइम है, तो आप राजस्थान अध्ययन की बुक्स की तरफ जा सकते हो। अदरवाइज मैं इन बुक्स को करने के लिए भी बिल्कुल सलाह नहीं दूंगा, क्योंकि इन बुक्स को तुम नहीं भी करोगे तो भी आपका शानदार काम चलेगा और बहुत अच्छे मार्क्स आएंगे। तो अगर आप, आपके पास बहुत एक्स्ट्रा टाइम है और पढ़ने की बहुत इच्छा है तो राजस्थान अध्ययन की पुरानी बुक्स पढ़ना, वरना पढ़ने की कोई जरूरत नहीं है। सिर्फ और सिर्फ नई NCERT और सिर्फ और सिर्फ नई RBSE की बुक्स ही कर लो, उससे ही मेंस में टॉप 50 में आ सकते हो। अब अगला सवाल आप सभी के मन में ये जरूर होगा कि सर RBSE की बुक्स तो आपने कह दिया पढ़नी है, पर क्या सारी बुक्स पढ़नी है? कौन कौन सी सिलेबस के अकॉर्डिंग सही है उनको बताइए। तो उसके लिए देखिए सबसे पहले क्या करना होगा आपको, हमारे पास एक पोर्टल है, ठीक है, हमारे पास एक पोर्टल है, उस पोर्टल की तरफ हमें जाना होगा। कौन सा पोर्टल है आपका? हमारे पास यहां पर आप सिर्फ गूगल पर जाओ, है ना, गूगल पर जाओ आप, और गूगल पर जाने के बाद सिर्फ आप इतना सा लिखो RBSC बुक्स। क्या लिखो? गूगल पर जाकर RBSC बुक्स लिख दो। जैसे ही तुम RBSC की बुक्स का नाम लिखोगे, इसके बाद में आपको माध्यमिक शिक्षा बोर्ड का एक पोर्टल खुलता हुआ दिखाई देगा और उसमें ऊपर लिखा होगा माध्यमिक शिक्षा बोर्ड। ठीक है, माध्यमिक शिक्षा बोर्ड लिखा हुआ होगा उसके अंदर, और यहां पर साइड में आपके ईयर्स लिखे हुए होंगे कि 2008-9 में कौन सी बुक्स चलती थी, 2012-14 में कौन सी बुक्स चलती थी, ऐसे ही नीचे लिखा हुआ होगा 2020 और 2021। तो आपको इस 2020 और 21 पर क्लिक करना है। जब आप इस पर क्लिक करोगे तो आपके पास ऊपर तो सारी NCERT की बुक्स जो अभी राजस्थान में चलती हैं वो आएंगी और उसके अंदर नीचे RBSC की बुक्स आ जाएंगी। तो यहां पर आपको कई प्रकार की बुक्स मिलेंगी जिन्हें तुम फ्री में डाउनलोड कर सकते हो, कोई पैसा देने की जरूरत नहीं है। और कोरोना में तो बुक्स मिलना आसान भी नहीं है, तो इसीलिए बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट आप इस वेबसाइट से यहां पर board of secondary education Rajasthan RBSC की बुक्स डाउनलोड कर सकते हो। अब उसमें से कौन-कौन सी बुक्स पढ़नी है और कौन-कौन सी चीज़ें आपको डाउनलोड कर कर पढ़नी है, कौन सी इंग्लिश में है, कौन सी हिंदी में है। कुछ बुक्स आपको इंग्लिश में भी मिल जाएंगी, वैसे अधिकतर बुक्स वहां पर आपको हिंदी में मिलेंगी। तो एक बुक जो बहुत इंपॉर्टेंट है, जो कि आपको RBSC की पढ़नी ही पढ़नी है, वो है हमारे कक्षा 9 की बुक राजस्थान का स्वतंत्रता आंदोलन एवं शौर्य प्रक्रिया, one of the most important book. तो ये बुक जरूर पढ़नी है, राजस्थान का स्वतंत्रता आंदोलन एवं शौर्य परंपरा, इसे बिल्कुल भी मिस नहीं करेंगे। अब इसमें से पढ़ना क्या है, इंपॉर्टेंट है अठारह सौ सत्तावन की क्रांति सिलेबस में भी इंपॉर्टेंट है, प्री में भी इंपॉर्टेंट है, और मेंस में बहुत इंपॉर्टेंट है राजस्थान के क्रांतिकारी। प्रीलिम्स में यहां से 2-3 क्वेश्चन आते ही आते हैं और मेंस में कम से कम 25 नंबर के क्वेश्चन आपको राजस्थान के क्रांतिकारी टॉपिक से मिलेंगे। इसी तरीके से आपके प्रीलिम्स और मेंस के लिए राजस्थान के प्रमुख किसान आंदोलन, ये भी यहां से पढ़िएगा। राजस्थान में जनजातियों के आंदोलन, राजस्थान में जनजागृति और प्रजामंडल एवं राजस्थान का एकीकरण, ये सभी बहुत ही इंपॉर्टेंट है। तो ये जो चैप्टर हैं आपके 6 तक, ये सभी बहुत इंपॉर्टेंट है, इन्हें मिस मत कीजिएगा, इन्हें जरूर पढ़ें। और खासकर जो सातवां चैप्टर है, इसमें से कुछ प्रश्न आपके पूछे जाते हैं, पर हमेशा नहीं आते, पर कभी-कभार आ जाते हैं। पर इन 6 चैप्टर में से हमेशा प्रश्न आएंगे, तो इसीलिए 9th क्लास की RBSC की बुक्स है, फ्री में डाउनलोड कर सकते हो।
और आपके ये वेबसाइट पर अवेलेबल है। और इसकी जो कॉपीज हैं वो मैं आपको मेरे Telegram Channel पर डाउनलोड कर कर डाल दूंगा, वहां से भी तुम डाउनलोड कर सकते हो। और मेरा Telegram Channel है at the rate Sharma R S, ठीक है, at the rate Sharma R S के नाम से आप Telegram Channel पर डाल दो और फिर वहां से आपको ये सारी बुक्स अवेलेबल हो जाएंगी। ओके गाइस, चलिए अगली बुक है हमारी जो RBSC की पढ़ना कंपलसरी है, वो है राजस्थान का इतिहास और संस्कृति। तो राजस्थान का इतिहास और संस्कृति की दूसरी बुक है जो कि बहुत इंपॉर्टेंट है। यहाँ से प्रीलिम्स और मेंस दोनों में भर भर के क्वेश्चन आते हैं, क्योंकि ये one of the most important topic art and culture को टच करता है। तो आर्ट एंड कल्चर आपका यहाँ से होगा और one of the most important thing यहाँ पर आपको मिलेगी। तो देखिए यहाँ पर क्या इंपॉर्टेंट है, राजस्थान के इतिहास के अंदर आपको पुराने काल के बारे में पता चल जाएगा, उस टाइम पे क्या हिस्ट्री थी, किस तरीके के वंश हुए, जालौर के वंश क्या थे, आपके राव चूड़ा जोधपुर के बारे में, रणथंभौर के बारे में। तो ये मोस्ट इंपोर्टेंट चैप्टर पहला वाला तो आपको करना ही करना है। दूसरा है राजस्थान के प्रमुख संत और लोक देवता, ये भी महत्वपूर्ण है। राजस्थान, राजस्थान के उत्सव, त्योहार और मेले, ये भी इंपॉर्टेंट है। वस्त्र आभूषण, चित्रकला और हमारे स्थापत्य शिल्प के साथ साथ आपके संगीत, लोक नृत्य और फिर उसके बाद में हमारे प्रमुख व्यक्तित्व, ये चैप्टर इंपॉर्टेंट है। चैप्टर नंबर आठ, नौ और दस ये इतने इंपॉर्टेंट नहीं है, एक आध क्वेश्चन प्रीलिम्स में आता है और मेंस में भी एक दो क्वेश्चन ही आते हैं, पर जो बाकी आपके ग्यारह में से जो हमारे आठ चैप्टर हैं वो इंपॉर्टेंट है। Chapter number one two seven eight and chapter number eleven, तो ये इंपॉर्टेंट है आपकी, तो ध्यान रखिएगा। दूसरी बुक जो आपको करना है वो है हमारी कक्षा दस की राजस्थान का इतिहास एवं संस्कृति, तो इसे मिस बिल्कुल भी नहीं करेंगे। फिर एनवायरमेंट की एक बुक है जिसे आप पढ़िएगा, और ये नई वाली बुक है हमारे पर्यावरण विज्ञान पार्ट फर्स्ट, पार्ट सेकंड आपको ट्वेल्थ क्लास में मिलेगा। तो उसमें से हमारे सिलेबस का, सिलेबस में जो जो चीजें आपको मिले उसको मिलान कीजिए। ये बुक करनी पूरी नहीं करनी है ये वाली किताब, ये वाली किताब आपको सिर्फ और सिर्फ सिलेबस के अकॉर्डिंग करनी है। सिलेबस से मिलान करो और फिर इसे कर लो, ज्यादा नहीं करना है, सिलेबस के अकॉर्डिंग ही इसे करिएगा। पर्यावरण विज्ञान क्लास इलेवेंथ। इसके अलावा हमारे ट्वेल्थ क्लास की एक बुक है जो कि बहुत इंपॉर्टेंट है, जिससे मेंस में काफी क्वेश्चन इस साल भी आए थे और आगे भी आते रहेंगे, और वो है हमारी आजादी के बाद का स्वर्णिम भारत भाग दो। तो हमारे आजादी के बाद का जो स्वर्णिम भारत है उसके अंदर आपके हमें अंतर्राष्ट्रीय परिदृश्य के बारे में पता चलेगा, जैसे कि बांग्लादेश कैसे बना, आपके पहला परमाणु परीक्षण कैसे हुआ, बैंकों का राष्ट्रीयकरण कैसे हुआ, प्रीवी पर्सेस की समाप्ति कैसे हुई, तो ये जरूर पढ़िएगा। साथ साथ भारत की विकास की यात्रा किस तरीके से ग्रोथ हुई, यानी कि इकोनॉमी में भी आपको थोड़ा बहुत यहाँ पर जानने को मिलेगा।
साथ साथ हमारे शिक्षा के अधिकार और कई अधिनियमों के बारे में आपको पता चलेगा। इवन अभी जो जीएसटी लगा है या फिर जो नोटबंदी हुई है उसके बारे में भी अच्छा इन्होंने दिया है। साथ साथ भूमि सुधार इनके बारे में भी है और विदेश नीतियों के बारे में भी दिया गया है। तो हमारा जो इंटरनेशनल रिलेशंस वाला जो पॉइंट है वो भी यहाँ पर कवर होगा कि भारत का आस पड़ोस के देशों से किस तरीके से संबंध रहे हैं, पाकिस्तान से क्या रिलेशन है, बांग्लादेश से क्या रिलेशन है, वो सारी चीजें भी यहाँ पर आपको मिल जाएंगी। तो ये भी पूरी बुक पढ़ना जरूरी है, इंपॉर्टेंट है, मेंस में इससे क्वेश्चन आते ही आते हैं। तो ये कक्षा बारह की बुक है। इसके अलावा नाइन्थ और टेंथ की जो साइंस पिछले साल चला करती थी वो एज इट इज अभी भी अवेलेबल है। ये बुक करना अभी भी मैंडेटरी है। मैंने पहले भी कहा है कि आपको RPSC की कक्षा नौ की साइंस की बुक करना बहुत जरूरी है और कक्षा दस की साइंस की बुक भी करना जरूरी है। पर ध्यान रखिएगा ये भी सिर्फ और सिर्फ सिलेबस के अकॉर्डिंग, पूरा करने की जरूरत नहीं है। सिलेबस के अनुसार ही कक्षा नौ और दस की साइंस की बुक को करें, उसके अलावा ना करें। जो फालतू की चीजें हैं उसे बिल्कुल छोड़ सकते हैं, इसके अलावा करने की कोई भी जरूरत नहीं है। फिर देखिए शारीरिक और स्वास्थ्य शिक्षा की कक्षा नौ दस ग्यारह बारह चारों क्लासेस में बुक है। इसमें से वो चीजें करो जो सिलेबस की हैं, जैसे कि हमारे सिलेबस के अंदर हमारा है बैलेंस डाइट, ये हमारे सिलेबस में अभी दिया हुआ है, ठीक है। सिलेबस में है प्रमुख खेल पुरस्कार और प्रसिद्ध खिलाड़ी, ये आप कर सकते हो, ठीक है। तो बेस जो मेन मेन टॉपिक हैं, दो तीन टॉपिक ही हैं इसके जो आपको करनी है। पर अगली जो बुक इंपॉर्टेंट है वो है समाज शास्त्र की बुक कक्षा ग्यारह और बारह की। तो कक्षा और ग्यारह और बारह की दो बुकें हैं समाज शास्त्र की, जिसे करना जरूरी है। अब कई बच्चे बोलेंगे कि सर समाज शास्त्र की बुक NCERT वाली करें या RPSC वाली करें, तो देखो दोनों ही बुक अच्छी हैं, पर हमारे एग्जाम में जो सीधे क्वेश्चन उठकर आते हैं वो RPSC की बुक से आती हैं और ये बुक अभी भी राजस्थान में चल रही है। कई स्कूलों में आज भी इन बुकों को पढ़ाया जा रहा है, ना कि सोशियोलॉजी की NCERT को पढ़ाया जा रहा है। तो अगर एक ही सब्जेक्ट पर दो दो बुक हैं, जैसे कि NCERT में भी सेम बुक है और सोशियोलॉजी में भी सेम बुक है, तो फिर मैं कहूंगा आपको RPSC वाली बुक पढ़नी है। जैसे कि यहाँ पर संस्कृति और समाजीकरण बहुत इंपॉर्टेंट है, यहाँ पर हमारे संरचना, स्तरीकरण और प्रक्रिया, ये पढ़ना आपको जरूरत है। हमारे पश्चिमी और भारतीय समाजशास्त्रियों के बारे में पढ़ना इंपॉर्टेंट है। तो अगर RPSC की बुक ही पढ़िएगा, अगर आपको दोनों में से एक बुक पढ़नी है NCERT और RPSC, तो मैं कहूंगा अभी भी सोशियोलॉजी की, समाजशास्त्र की आप NCERT की जगह RPSC की बुक ही पढ़ें। ऐसे ही एक मनोविज्ञान की बुक है कक्षा ग्यारह की, साइकोलॉजी, इसमें सीधे टॉपिक हैं जो हमारे सिलेबस में है, जैसे कि लर्निंग हमारे सिलेबस में है, मेमोरी फॉरगेटिंग हमारे सिलेबस में है, मोटिवेशन हमारे सिलेबस में है। तो एग्जैक्ट जो चीजें हमारे सिलेबस में हैं तो सिलेबस अकॉर्डिंग मनोविज्ञान को भी आपको करना होगा। और एक कक्षा ग्यारह की RPSC की बुक है।
ऐसे ही राजनीति विज्ञान की जो कक्षा ग्यारह की बुक है उसके अंदर कुछ ही चीजें करनी है, ज्यादा चीजें नहीं करनी। जैसे कि यहां पर हमें गांधी जी के बारे में पता चलेगा। तो आपके इकाई सात में है सहयोग आंदोलन, अठारह सौ सत्तावन का स्वतंत्रता संग्राम, राजस्थान के प्रमुख क्रांतिकारी। और आपके इकाई आठ में हमें थोड़ा सा राज व्यवस्था के बारे में पता चलेगा। इकाई दस जरूरी है कि राष्ट्रीय आंदोलन के अंदर कौन-कौन से राजस्थान के प्रमुख व्यक्तित्व रहे, क्या राजनीतिक चिंतन रहा, इसके बारे में जानिएगा। और इसी तरीके से हमारे यहाँ पर आपको राष्ट्रीय आंदोलन के भी कुछ उदारवादी नेताओं के बारे में जानना चाहिए। तो केवल ये तीन चार टॉपिक हैं जो इस कक्षा बारह की राजनीति विज्ञान की बुक में से कीजिएगा, अदरवाइज सॉरी कक्षा ग्यारह की, अदरवाइज इसके में पूरे चैप्टर करने की कोई जरूरत नहीं है। फिर अगली जो बुक बहुत इंपॉर्टेंट है वो है हमारे एथिक्स के लिए। हमारा जो नीति शास्त्र है उसके लिए आप RBSE की कक्षा ग्यारह की बुक को करें, नीति शास्त्र, और इस साल का नीति शास्त्र अच्छा वाला आने वाला है। तो नीति शास्त्र के लिए यानी कि एथिक्स की जो बुक्स है उसे यहां पर आप RBSE से कर सकते हो, क्योंकि एग्जैक्ट सिलेबस यहां से उठाया हुआ है आपका। जैसे कि यहां पर हमारे सिलेबस में दिया गया है व्यक्ति और समाज के बारे में, तो ये टॉपिक जरूर कीजिएगा। साथ साथ भारतीय नीति शास्त्र में आश्रम व्यवस्था, ऋण व्यवस्था, पुरुषार्थ चतुष्टय, निष्काम कर्म, लोक संग्रह और गांधी दर्शन के बारे में भी यहां से आप पढ़ सकते हैं। ऐसे ही हमारे सिलेबस में है नैतिक प्रत्यय मूल्य, इनके बारे में भी यहां से आप पढ़िएगा। तो केवल और केवल आपको यहां पर यही टॉपिक पढ़ने की जरूरत है, ठीक है। तो केवल आपको भारतीय नीति शास्त्र, व्यक्ति और समाज और नीति शास्त्र के स्वरूप एवं क्षेत्र, तो ये यहां से आप पढ़ सकते हो। फिर कक्षा बारह की जो एथिक्स की बुक है, यानी कि कक्षा बारह की जो दर्शन शास्त्र की बुक है, इसमें से आपको क्या-क्या पढ़ना है, तो इसमें से आपको पढ़ना है थोड़ा सा भारतीय दर्शन के बारे में, खासकर आपको पढ़ना है बौद्ध और जैन दर्शन के बारे में। फिर आपको थोड़ा सा पढ़ना है यहां पर हमारे हिंदू धर्म, जैन धर्म और बौद्ध पंथ के बारे में, ठीक है। धर्म की भारतीय अवधारणा को थोड़ा सा आप पढ़ सकते हो। सबसे इंपॉर्टेंट रहेगा धार्मिक सहिष्णुता एवं सर्वधर्म समभाव में क्या अंतर है, तो ये आप यहां से पढ़ेंगे। बाकी आपके पास थोड़ा टाइम बचा हो और बहुत अच्छी चीज है पढ़ने के लिए, तो मैं तो कहूंगा कि आप योग दर्शन और वेदांत दर्शन को भी पढ़ लीजिए। That is very very interesting, हमारी इंडियन फिलोसफी है, बहुत अच्छी चीजें यहाँ पर आपको दिखी गई हैं, तो वो जरूर देखिएगा। तो ये चीज आप कर सकते हो। फिर कक्षा बारह की आप मनोविज्ञान की बुक में आइए, यहां पर आपको कुछ चीजें पढ़नी है, उसमें से आपको इंटेलिजेंस के बारे में पढ़ना होगा, जैसे कि इमोशनल इंटेलिजेंस, ये चैप्टर कीजिएगा। सेल्फ एंड पर्सनैलिटी, ये चैप्टर जरूर कीजिएगा। Stress and human capabilities and wellbeing, इस चैप्टर को आप कर सकते हो। और फिर उसके बाद में यहाँ पर आप थोड़ा सा जानना चाहें तो एटीट्यूड के बारे में पढ़ सकते हैं। तो ये दो तीन चैप्टर आपको यहाँ पर पढ़ने हैं, ठीक है। फिर इसके बाद में हमारे पॉलिटिकल साइंस की कक्षा बारह की बुक आ जाती है और इस राजनीति विज्ञान की जो बुक है उसमें से आपको कुछ परिभाषाएं करनी है, जैसे कि न्याय क्या होता है, पावर, अथॉरिटी और लेजिटिमेसी क्या होती है, शक्ति क्या है हमारे पास में, अधिकार क्या है और वैधता क्या है। तो ये हमारे लॉ का जो पेपर है उसमें सिलेबस में है। तो हमारा जो लॉ का पेपर है, थर्ड पेपर का जो भाग है लॉ, उसमें ये पूछा गया है। तो ये आप थोड़ा सा पढ़िएगा। साथ साथ आपको पता होना चाहिए समाजवाद क्या होता है, उदारवाद क्या होता है, मार्क्सवाद क्या है और गांधीवाद के बारे में हमें यहाँ पर पॉलिटिकल आइडियोलॉजीज में से मिलेगा। इसी तरीके से NITI Aayog, globalisation, new social movement, ये भी सिलेबस में है, इसे भी आप पढ़ सकते हैं। और इसके अलावा थोड़ा सा हमारे भारत की विदेश नीति के बारे में जानिएगा। पर जो सबसे इंपॉर्टेंट चीज है यहाँ पर वो लॉ का ये मेजर कॉन्सेप्ट है। सेकंड इंपॉर्टेंट है हमारे पॉलिटिकल आइडियोलॉजी। तो ये टॉपिक आप इस बुक में से कर सकते हो, राजनीति विज्ञान की इस बुक में से हो जाएगा। फिर समाजशास्त्र की ही कक्षा बारह की बुक है, इसमें से भी दो तीन चीजें हमें करनी है। जैसे कि हमारे सिलेबस के अंदर है स्ट्रक्चरल चेंज, किस तरीके से संरचनात्मक परिवर्तन आ रहा है भारत में, जैसे कि आधुनिकतावाद हो रहा है, औद्योगिकीकरण हो रहा है, इसके बारे में थोड़ा सा आप जानिएगा। साथ साथ यहाँ पर हमारे सिलेबस में है जेंडर इक्वालिटी, महिलाओं के साथ में जो भेदभाव किया जाता है उसे कैसे बराबर किया जाए, क्लासेस, केसेस, इनके बारे में थोड़ा बहुत हमें पता होना चाहिए। सबसे इंपॉर्टेंट यहाँ पर है आपके वुमन और किस तरीके से हमारे गर्ल एजुकेशन के लिए, चाइल्ड डेवलपमेंट के लिए और राजस्थान में खासकर बच्चों और महिलाओं को लेकर क्या-क्या प्रॉब्लम्स हैं उनके बारे में आप यहाँ पर कर सकते हो। और थोड़ा बहुत यहाँ पर पर्यावरण के बारे में कुछ आंदोलन दिए गए हैं, जैसे कि बिजोलिया आंदोलन, खेजड़ी आंदोलन, भगत आंदोलन, तो उनको भी देख सकते हो। बाकी ये सब चीजें पहले भी आप पढ़ चुके हो, तो अगर इस बुक को आप छोड़ना चाहो तो छोड़ भी सकते हो, ये बुक छोड़ी जा सकती है। फिर हमारे पास है जो बिल्कुल नहीं छोड़ी जा सकती, जो इंपॉर्टेंट बुक है वो है हिंदी की, क्योंकि Hindi one of the most scoring topic है हमारे RAS mains का। अगर RAS mains में हिंदी अच्छा नहीं हुआ तो काम नहीं चलेगा। तो हिंदी जिनको बहुत कमजोर है, कम समझ में आती है, वो राघव प्रकाश की बुक पढ़े, पर उससे पहले इस बुक को पढ़ ले, क्योंकि इस बुक को पढ़ना ईजी है, ईजी टू अंडरस्टैंड है, इजीली आप इसे इससे मार्क्स अचीव कर सकते हो। तो थोड़ा सा इसमें बेसिक्स की तरफ आप जा सकते हो, ठीक है। तो ये बात आपको ध्यान रखनी है। अब बात आती है कि NCERT कौन-कौन सी करनी है। सर NCERT क्या करे, किस तरीके से करे, कौन-कौन सी करे, तो उस पर भी थोड़ी सी नजर डाल लेते हैं। तो NCERT की बात करो तो सबसे इंपॉर्टेंट जो मैं NCERT बताऊंगा वो है कक्षा ग्यारह की ज्योग्राफी की NCERT. और कक्षा ग्यारह की जो ज्योग्राफी की NCERT है उसके दो पार्ट हैं, एक है हमारे पास भौतिक geography, fundamental physical geography NCERT, वो करना बहुत ज़रूरी है। दूसरी चीज़ जो ज़रूरी है वो है फिजिकल एनवायरनमेंट, भौतिक पर्यावरण जो है वो भी करना काफ़ी महत्वपूर्ण हो जाता है। तो भौतिक पर्यावरण और आपका जो फिजिकल ज्योग्राफी है, फंडामेंटल फिजिकल ज्योग्राफी, इसे आप ज़रूर कीजिएगा, it is very very important, ठीक है। इसके अलावा हमारे एक दो टॉपिक हैं जो कि कक्षा बारह की बुक है, व्यवसाय अध्ययन NCERT की, उसमें से आप कर सकते हो। दूसरा जो है आपके यहाँ पर एक टॉपिक है इंडियन सोशोलॉजिस्ट का, कक्षा ग्यारह की बुक में एक दो डेफिनेशन हमारे RPSC की जो समाजशास्त्र की बुक है उसमें कम है, तो केवल इंडियन सोशोलॉजिस्ट, भारतीय समाजशास्त्रियों की वो एक दो कॉन्सेप्ट यहाँ पर आप देख सकते हैं। फिर मनोविज्ञान में भी एक दो टॉपिक देखना चाहो तो देखो, वरना छोड़ सकते हो। और अकाउंटेंसी में भी एक आध टॉपिक ही आपको देखने होंगे। तो ये चीजें आप NCERT की कर सकते हैं। तो ये चीजें तो हो ही गई दोस्तों, पर आपको थोड़ा सा यहाँ पर एक चीज और ध्यान में रखनी होगी। अब वो क्या है कि सर NCERT क्या पूरी कर लें, क्या सब कुछ कर लें? तो मैं बताऊंगा आपको कि कुछ चीजें अभी भी आपको करना जरूरी होगा जिनके बिना काम नहीं चलेगा, जिसमें से आपके है हमारा इतिहास। हमारी जो इतिहास की बुक्स हैं उन्हें जरूर कीजिएगा, और खासकर इतिहास में आप कक्षा छह से लेकर कक्षा छह से लेकर कक्षा बारह तक की बुक्स आपको करनी है, इतिहास में करना जरूरी है, ठीक है। पर ये कब है, जब RPSC की बुक्स कंप्लीट हो जाए तो इसकी तरफ जाइएगा, अदरवाइज नहीं जाइएगा। तो कंप्लीट हो चीजें तो ही आप इसकी तरफ जाइएगा, है ना, अदरवाइज नहीं। हमारे भूगोल, भूगोल में कक्षा ग्यारह की बुक तो मैं आपको बता ही चुका हूं, NCERT सबसे इंपॉर्टेंट है, ध्यान रखिएगा। यहां पर बात हो रही है अभी NCERT की, RPSC की कौन-कौन सी बुक्स करनी थी वो मैं आपको बता चुका हूं। आपकी RPSC की जो जो बुक्स आपको करनी थी वो मैं बता चुका हूं। अब NCERT की बात हो रही है तो NCERT में इतिहास कक्षा छह से लेकर बारह तक ये करना जरूरी है। भूगोल, भूगोल के अंदर कक्षा नौ से लेकर कक्षा बारह तक NCERT, इसमें इलेवेंथ क्लास वाली NCERT को ज्यादा तवज्जो दीजिएगा और ट्वेल्थ वाली को आप कम वेटेज भी दोगे तो भी काम चल जाएगा। तीसरी चीज है हमारे पास में राज व्यवस्था। हमारी जो पॉलिटी है, राज व्यवस्था जो है, अगर हम राज व्यवस्था की बात माने तो देखिए राज व्यवस्था में केवल आपके इंपॉर्टेंट है कक्षा ग्यारह की बुक। कक्षा ग्यारह में दो बुक है, एक है संविधान और दूसरा है पॉलिटिकल थॉट्स। तो वो दो बुकें आपको यहां पर करनी है राज व्यवस्था में, ठीक है। अर्थव्यवस्था की बुक्स आपको अगर करनी है तो हमारे अर्थव्यवस्था की बुक्स में आप कक्षा नौ से लेकर कक्षा बारह तक की NCERT की बुक्स कर सकते हो।
अर्थव्यवस्था में, ठीक है। और खासकर कक्षा 11 जो है अर्थ इकोनॉमी की, वो इंपॉर्टेंट हो जाती है। तो ये चीजें आप यहां पर कर सकते हो। इसके अलावा हमें कोई और NCERT करने की जरूरत नहीं है, क्योंकि NCERT जो मेन इंपॉर्टेंट है वो हिस्ट्री और ज्योग्राफी की है। इवन राज्य व्यवस्था का भी काम आप लक्ष्मीकांत पढ़ते हो तो उससे चल सकता है, इसको जरूरत नहीं पड़ेगी पढ़ने की, और अर्थव्यवस्था का भी आपके पढ़ सकता है। बट इंपॉर्टेंट है कि राजस्थान की जो इकोनॉमी होगी उसके लिए आपको इकोनॉमिक सर्वे करना है। क्या करना है? इकोनॉमिक सर्वे उसके लिए आपको करना पड़ेगा। तो इकोनॉमिक सर्वे उसे मत भूलिएगा। साथ साथ राजस्थान की इकोनॉमी में कृषि का अपना महत्व है, तो राजस्थान की इकोनॉमी में कृषि को कैसे किया जाता है वो भी मैं आपको यहाँ पर क्लासेस में बता दूंगा। तो ये NCERT है जिस पर आपको पूरा पूरा फोकस रखना है। It is one of the most important thing, तो इसे कोई भी बिल्कुल भी नहीं भूलेगा, तो इस चीज को ध्यान रखिएगा। तो thank you to all of you guys. तो आई थिंक आप सभी का डाउट अब बिल्कुल क्लियर हो गया होगा कि RPSC की कौन सी बुक्स पढ़नी है, क्यों RPSC महत्वपूर्ण है, किस बुक में से कौन सा चैप्टर पढ़ना है और NCERT में से कौन सी बुक पढ़नी है। तो ध्यान रखिएगा, हमारे सिविल सर्विसेज में आप एक विकल्प नहीं चुन सकते हो कि मैं सिर्फ NCERT पढ़ूं तो काम चल जाएगा या फिर सिर्फ RPSC बुक की बुक्स पढ़ूं तो काम चल जाएगा। माना कि RPSC की बुक्स बहुत महत्वपूर्ण है, पर कुछ NCERT की बुक्स पढ़ना भी कंपलसरी है। तो RPSC की कौन सी बुक्स पढ़नी है और NCERT की कौन सी बुक्स पढ़नी है वो मैं आपको बता चुका हूं, तो इसे मत भूलिएगा, ये आपके एग्जाम में हर जगह काम में आने वाला है। और गाइज Unacademy पर जो मेरा नया बैच है, Unacademy पर मेरे गाइडेंस में कंप्लीट कोर्स को करने के लिए आप SHARMA10 रेफरल कोड को यूज कर सकते हो। और ध्यान रखिएगा, SHARMA10 रेफरल कोड जो है इसे आप कैपिटल लेटर्स में ही यूज कीजिएगा, SHARMA10 without any space. तो SHARMA10 रेफरल कोड क्या करें, आप कैपिटल लेटर्स में ही यूज करें। तो okay guys, thank you to all of you and happy learning to all of you. Take care everyone.